नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जीव विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को करवाने वाले हैं। इन प्रश्नों का लगभग सभी प्रतियोगी परीक्षा में आने की पूर्ण संभावना है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर आप हमारे वीडियो से संबंधित कोई भी पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन करें हमारा टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए चलते हैं टॉपिक पे। पहला प्रश्न है, मानव शरीर में पायरिया बीमारी किस अंग से संबंधित है? तो मानव शरीर में पायरिया बीमारी मसूड़े से संबंधित है। अगला प्रश्न है, शरीर में लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो शरीर में लौह तत्व की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में अपेंडिक्स किस संरचना से जुड़ा हुआ है? तो मानव शरीर में अपेंडिक्स बड़ी आंत से जुड़ा हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में सबसे ज़्यादा लोगों की मृत्यु किस रोग के कारण हो रही है? तो वर्तमान में सबसे ज़्यादा लोगों की मृत्यु यक्ष्मा यानी कि टीबी नामक बीमारी से हो रही है। अगला प्रश्न है, प्रोटीन किससे बने होते हैं? तो प्रोटीन अमीनो अम्ल से बने होते हैं। नेक्स्ट है, रक्त के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो रक्त के अध्ययन को हेमेटोलॉजी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, लैंडस्टीनर को किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? तो लैंडस्टीनर को रक्त समूह के खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, कौन से जानवर का श्वसन तंत्र त्वचा है? तो मेढक का श्वसन तंत्र त्वचा है। अगला है, ईईजी द्वारा हम किस क्रिया की, यानी कि ईईजी द्वारा हम किस क्रिया का अवलोकन करते हैं? तो ईईजी द्वारा मस्तिष्क की क्रिया का अवलोकन किया जाता है। अगला प्रश्न है, मोतियाबिंद दोष के कारण कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मोतियाबिंद दोष के कारण आँख प्रभावित होती है। अगला प्रश्न है, हृदय से बाहर जाने वाली नलिकाओं को क्या कहा जाता है? तो हृदय से बाहर जाने वाली नलिकाओं को धमनी कहा जाता है। नेक्स्ट है, पौधों में प्रतिक्रिया के लिए जिम्मेदार कौन सा हार्मोन है? तो पौधों में प्रतिक्रिया के लिए ऑक्सिन हार्मोन जिम्मेदार है। अगला प्रश्न है, दो न्यूरॉन के बीच जगह क्या कहलाती है? तो दो न्यूरॉन के बीच जगह साइनेप्स कहलाती है।
अगला क्वेश्चन है, दुग्ध के उत्प्रेक्षण के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार होता है? तो दुग्ध के उत्प्रेक्षण हेतु ऑक्सीटोसिन हार्मोन जिम्मेदार होता है। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टिड क्या होते हैं? सॉरी, यहाँ पे प्लास्टिड होगा। तो प्लास्टिड जीवाणु में उपस्थित डीएनए होते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में उरोस्थि कहाँ पाए जाते हैं? तो मानव शरीर में उरोस्थि वक्ष में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला कौन सा जीव होता है? तो भूमि के अपमार्जन हेतु केचुआ जीव योगदान देता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा जीव है? तो पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा स्तनधारी जीव ब्लू व्हेल है। अगला प्रश्न है, सेब का कौन सा भाग खाने योग्य होता है? तो सेब का मांसल पुष्पासन भाग खाने योग्य होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो अंगुलियों में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर हरगोविंद खुराना को किस लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो डॉक्टर हरगोविंद खुराना को जेनेटिक कोड का लेख पढ़ने हेतु नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, मानव शरीर कितने ग्राम का होता है? तो मानव शरीर 1350 ग्राम का होता है। नेक्स्ट है, महिलाओं की आवाज़ तीक्ष्ण क्यों होती है? तो महिलाओं की आवाज़ तीक्ष्ण इसलिए होती है क्योंकि इनके गले की पिच अधिक होती है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में प्लाज्मोडियम का संक्रमण कौन सा रोग उत्पन्न कर देता है? तो मानव शरीर में प्लाज्मोडियम नामक जीवाणु का संक्रमण मलेरिया नामक रोग उत्पन्न कर देता है। अगला क्वेश्चन है, एंटीबॉडी मुख्यतः एक पदार्थ है, यह क्या होते हैं? तो एंटीबॉडी मुख्यतः प्रोटीन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? तो शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य ऑक्सीजन का संवहन करना होता है। नेक्स्ट है, शिशु का लिंग निर्धारण किसके द्वारा होता है? तो शिशु का लिंग निर्धारण गुणसूत्र के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, अनुवांशिक इकाई है, यानी कि अनुवांशिक इकाई क्या है? तो अनुवांशिक इकाई जीन होती है।
नेक्स्ट है, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि है। नेक्स्ट है, त्वचा की बाहरी परत को क्या कहा जाता है? तो त्वचा की बाहरी परत को एपिडर्मिस कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस विटामिन की वजह से, यानी कि किस विटामिन की कमी की वजह से मानव शरीर में स्कर्वी रोग हो जाता है? विटामिन सी की कमी से मानव शरीर में स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, कोशिका का ऊर्जागृह किसे कहा जाता है? तो कोशिका का ऊर्जागृह माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस प्रक्रिया के द्वारा सौर ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट की रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा सौर ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट की रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है। अगला प्रश्न है, मनुष्य की आंख की कॉर्निया में विकसित होने वाली और पारदर्शी झिल्ली को क्या कहा जाता है? तो इसे मोतियाबिंद कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अस्थि से अस्थि को जोड़ने वाला ऊतक क्या कहलाता है? तो अस्थि को अस्थि से जोड़ने वाला ऊतक लिगामेंट या हिंदी में कहा जाए तो स्नायु कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी का अन्य नाम क्या है? तो विटामिन सी का अन्य नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। नेक्स्ट है, आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आम का वैज्ञानिक नाम मैंगीफेरा इंडिका है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होती है। अगला प्रश्न है, मेंडल के परीक्षण किसकी क्रॉस ब्रीडिंग पर आधारित हैं? तो मेंडल के परीक्षण मटर के पौधे पर आधारित हैं। अगला प्रश्न है, पित्तरस किसके द्वारा स्रावित किया जाता है? तो पित्तरस यकृत के द्वारा स्रावित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पानी में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो पानी में घुलनशील विटामिन बी तथा सी हैं। अगला प्रश्न है, टाइफाइड होने पर शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो टाइफाइड होने पर शरीर का आंत प्रभावित होती है। अगला प्रश्न है, अम्ल स्वाद में कैसा होता है? तो अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है। नेक्स्ट है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन है। नेक्स्ट है, प्रयोगशाला में तैयार पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो प्रयोगशाला में तैयार पहला कार्बनिक यौगिक यूरिया है।
अगला प्रश्न है, डॉल्फिन किस वर्ग का उदाहरण है? तो डॉल्फिन मैमेलिया वर्ग का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाओं का आकार कैसा होता है? तो लाल रुधिर कणिकाओं का आकार वृत्ताकार होता है। नेक्स्ट है, शरीर में किसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है? तो शरीर में आयोडीन की कमी से घेंघा नामक रोग हो जाता है। अगला प्रश्न है, पौधों की पत्तियों की निचली सतह पर छिद्रों को क्या कहा जाता है? तो पौधों की पत्तियों की निचली सतह पर छिद्रों को स्टोमेटा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। अगला प्रश्न है, दंत और अस्थियों के बनने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो विटामिन डी की आवश्यकता दंत और अस्थियों के बनने में महत्वपूर्ण होती है। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।